तो अगर आपने crypto में invest करने के लिए आपने बहुत सारे websites पे आपने अपना profile बनाया हुआ है, profile create किया हुआ है और training जो है वो सिर्फ आप एक ही website से कर रहे हैं purchase, sell, जो भी है आप सिर्फ एक website को use कर रहे हैं उसके लिए तो अगर आप बाकी का account है, आप उसको delete करना चाहते हैं अगर आपने account जो एक point base पे बडाया हुआ है या फिर point доis kiss पे बनाया हुआ है या फिर point switch पे आपने profile बनाया हुआ है तो अगर आप उसमें से coinbase जो है अगर उस account को अगर आप delete करना चाहते हैं तो हम लोग इस वीडियो में particularly उसके बारे में बात करने वाले हैं कि आपका जो coinbase का account है उसको आप कैसे delete कर सकते हैं permanently और ताकि आपका उस पर जो profile है वो ना रहे तो इस वीडियो में आगे मैं को ही दिखाने वाला हूं मैं आपका दोस्त रॉनक और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल टेक्निकल सिंग जी को और बैल आइकन दबाईए सबसे पहले नोटिफिकेशन इस पानी के लिए सबसे पहले आपको आपका जो coinbase का यो account है उसको यहां पर open कर लेना है यहां पे आप वोपेज जो सबसे पहले चेक कर ले वस्सेमें अभी watchlist में कुछ भी एड नहीं है फिलाल तो कुछ भी शो नहीं कर रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर जो इसका home page और यहां पर पोर्टफोलियो भी आपको यहां पर ओपन करके दिखा देता हूं तो यहां पर नीचे home page के नीचे आपको portfolio का option मिलेगा portfolio open करें और portfolio को open करने बाद यह देखें यहां पर सारे options जो है वो सारे यहां पर show हो रहे हैं और इसके बाद से हमें चले जाना है अपने profile में और profile पर जाने के बाद यहां पर settings का option जो है वो मिल जाएगा settings के option में जाने के बाद आप यहां पर देख पाएंगे आपको profiles preferences security, activity, privacy, payment methods, API, account limits और crypto addresses जो है वो मिल जाएगे तो यहां पर आपको जो है activity जो है यहां पर उसको select करना है slide करना है नीचे बिल्कुल नीचे और जैसी आप नीचे slide करेंगे तो वहां पर close account का option जो है यहां पर आपको मिलता है red box में close account पर आपको क्लिक करना है security के लिए वहां पर आपको password जो है provide करना होगा और यहां पर जैसी आप password प्रोवाइड करके और फिर यहां पर close account का जो option है उस पर click करेंगे तो यहां पर एक दूसरा option जो है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा जिसमें कि यहां पर आपको सब check करना होगा कि आपका जो account balance जो है वो zero ह है जीरो बैलेंस इन डॉच कोईन जीरो बैलेंस इन बेट कोईन वालेट नो पेंडिंग एक्टिविटी और इन और इन अकाउंट कंफॉर्म सब कुछ कंप्लीटेड है तो फिर यहां पर close my account पे जो है आप यहां पर click करेंगे और close account पे click करने बाद फिर आपको यह interface जो है Coinbase का देखने को मिलेगा दोबारा से sign in करने का get started का यानि sign up का जो option है वो यहां पर आपको मिल जाएगा तो उसके बाद अब हम क्या करेंगे यहां से जो है अपना Gmail है उसको open करेंगे जो की confirmation mail जो है वहां पर आपको provide किया गया होगा तो यहां पर आप Coinbase की तरफ से चेक कर ठीक सर्च का रड़ से नहीं अटाप करेंगा एक